हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब लोग होप सो आप सब लोग अच्छे होंगे और बहुत अराम से होंगे तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज अपना एक टॉपिक जिसका नाम है किस तरह से हम अपना इंट्रड़क्शन दे सकते हैं तो यहां पर मैंने नाम को हाइड कर दिया है क्योंकि यहां पर अपना नाम लिखेंगे तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पहली लाइन जो आपको पता है जब हम अपना इंट्रड़क्शन देते हैं सबसे पहले हम बत होगे तो हम लिघते है म ए र अ मेरा न आ र म नाम यहां वीच में डैश है जो भी हमारा नाम है है थे हमारा नाम क्या है जो भी हमारा नाम है हम यहा लिखेंगे ठीक है, नेक्स्ट है आप का नाम What is your name? क्या है Question mark इस तरह से डालेंगे कि आपका नाम क्या है उसका जवाब था मेरा नाम यह है, जो भी है, ठीक है उसके बाद, नेक्स्ट है Pleased to meet you आप से मिलके हमें अच्छा लगा ठीक है, आप से मिल कर खऊ ओके वेट यार, यहां लिखते है थोड़ा छोटा अगर के लिखते है इस कलर से, नहीं इस कलर से, अच्छा आप ठीक है, से मिल कर खऊ आप से मिलकर खऊशी हुई, मतलब Pleased to meet you Please come in ठीक है इस ला Please come in किस तरह क्या बोल जाता है, तसरीफ लाएं ठीक है, तो कैसे तसरीफ लाएं? तरह बोल जाता है, तसरीफ लाएं ठीक है, उसके बाद हैं, उसके बाद है, प्लीज है तक तो उर्दू में इसको क्या गोलते हैं? तशरीफ रखें उसके बाद है मेरी अम्मी का नाम हा तो अपकी माताजी का नाम क्या है मा जैसे बोलते हैं तो उर्दु में हम बोलते हैं अम्मी तो मेरी अम्मी का नाम क्या है जो भी है जैसे अम्मी मा का नाम जो भी है वो लिखेंगे तो उसके बाद है मेरे वालिद का नाम जैसे मेरे वालिद का नाम जो भी नाम होगा वो लिखने हैं जैसे तो ये को बोलते हैं कुछ आपके self introduction थे, कुछ self introduction में दी जाने वाले, कुछ few sentences जिसमें आप अपना नाम बताएंगे, या फिर आप next किसी से पुछेंगे, what is your name, उसे इंतान से पुछेंगे, ठीक है, pleased to meet you, आप से मिलके अच्छा लगा, जो कि last में बोला चाता है, ठीक है, please come in, जब हम किसी को अंदर बुलाते हैं, suppose हम रूम के अंदर बैठे हैं, और बाहर से कोई knock करता है, बोलते हैं कि हम अंदर आ जो, तो हम बोलेंगे please come in, कि आप जो हैं अंदर आ जाएं, उसके बाद हैं तश्रीफ रखें, तश्रीफ रखें, मतलब जो हम किसी को बैठने के लिए बोलेंगे, sit down, तो हम बोलेंगे तश्रीफ रखें, please have a seat, ठीक है, उसके बाद मेरी अम्मी का नाम, जो मतलब अपनी ममी पापा फैमली के बारे में जब बताएंगे, मेरी अम्मी का नाम ये है, उसके बाद मेरी वालिद का नाम, मतलब फादर्स नेम, वो बताएंगे कि वो ये है, ठीक है, इस तरह से आप अपनी सल्फ इंट्रोड़क्शन देंगे, शॉर्ट सल्फ इंट्रोड़क्शन ये हमने बताईए आपको, कैसी लगी हमें जरूर बताईएगा, हमारी चैनल को लाइक शेयर, सब्सक्राइब जरूर किजएगा, धन्यवाद,